सद्दसार कस्मीर कस्मीर का नाम आते ही आपने वो मशूर गाना सुना होगा कितनी खुबसूरत ये तस्बीर है मौसम बे मिसाल, बे नजीर है ये कस्मीर है, ये कस्मीर है अगर आप थोड़ा ध्यान देंगे तो मैं यहां कस्मीर बोल रहा हूँ कस्मीर नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि कस्मीर और कश्मीर में जमीन आसमान का अंतर हो जाता है जो वहाँ पर एक जील है जिसको डल जील बोलते है डल जील पर एक सरकल बना हुआ है, राउंड शेप है उस राउंड शेप के बीच में अगर आप उपर जाएंगे तो एक कुंडल बन है, कुंडल बन का मतलब है, जिसमें कुंडली मारी हुई सरक है यानि कि सरक जाने के लिए जो बन है वो कुंडली मारी हुई गोल-गोल चक्र में जाके उपर जाते है और वहाँ ऊपर खुला उस्तान है थोड़ा सा वहाँ पे एक construction हुई है कह सकते हैं कि एक भवन बना हुआ है या एक जो इट पत्रों का जो एक structure होता है वहाँ पर एक structure है उस structure पे अभी तो वहाँ जो security guards हैं वो camera लेके जाने को मना करते हैं मगर जब मैं पहली बार गया था तो वहाँ camera allowed था वहाँ की जो सीडियां और जो वहाँ की कलाकिरती बनी हुई है जो वहाँ का architecture है उसमें कमल के फूलों का जो पद्दती होती है बुद्ध साहिति की या बौध की वो वहाँ मिलती है और इससे ये पुरूव हो जाता है कि यहाँ पर जो संगती हुई थी जिसको चौथी संगती बोलते है संगती का मतलब है कि सारे भिकु मिलके और भिकुणी मिलके एक राजा जो कुशान के राजा कनिक्स थे उन्होंने वहाँ पर लगबग ईसा के मरने के 122 से लेके 144 साल के बीच में वहाँ पर संगती कराए थी और सारे बहुत भिकुण वहाँ आए थे जो गंधार का एरिया है जिसको गंधब बोलते है उसकी राजधानी तकसला हुआ करती थी जो आज की जेट में जिसको कंधार बोलते है और जो गंधारी जितनी भी आर्किटेक्चर है वह आपने बहुत सारी स्टेचू देखी होंगी जो पाकिस्तान में मिलती है अगर आप नेट खोलेंगे तो गंधारी स्टेचूं से भरा पड़ा है पाकिस्तान का पूरा पूरा एरिया और इरान तक होती थी तो कस्मीर को कश्मीर नहीं बोलते थे पहले क्योंकि शेय तो पाली में है ही नहीं तो कस्त का मतलब क्या है यहां कस्त का मतलब है कस्तना जैसे आज आप कहते हैं कि कदू कस्त दो या कदू कस्त देना हमें या इसको अच्छी तरह से कस्त दो इसको बांधना होता है तो कहते हैं इसको अच्छी तरह से कस दो या इसको कसो या तुमने ये कसा या नहीं कसा इस कस के अगर हम खेत को कसते हैं यानि के जो खेत है हमारा जमीन है तो उसको कसना बोलते हैं तो उसको आज की डेट में जोतना भी बोलते हैं यानि जमीन को कसें तो उसको पलो या जोतना बोलते हैं वो भी कसना यही है और एक होता है मन को कसना शरीर को मन को कसके इसको सुद्ध करना इसको इससे गंदगी निकालना इससे मेल निकालना और इससे अच्छी उपज लेना भग्नवान बुद्ध के भंगी बुद्ध के ततागत बुद्ध के सुगत के जितने भी धम के सुतन हैं उन में मन और मस्तिक्स यानि मन और सरीर सौफ्ट्वेर हार्डवेर मस्तिक्स तो प्रोसेसर को बोलते है मन जो होता है वो सौफ्टवेर है और जो सरीर है वो हार्डवेर है तो मन को और रूप को रूप का मतलब हार्डवेर इनको कसना होता है शुद करना होता है इनसे गंदगी निकालनी होती है इसको वहाँ कस से लिया गया है क्योंकि कस्मीर के अंदर बहुत अच्छा बाता बना और बहुत अच्छी जगह है और वहाँ बहुत फूर्ट फुल यल्ट आते थे अगर आप नेट पर जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि इसी कस्मीर के एरिया में जो ले लद्दा के अंदर एक मौनेश्टी है उसके अंदर अगर जाएंगे तो वहाँ पर ईसा मसी भी आए हैं और वहाँ पर उन्होंने अपने आपको कसा है और अपने मन को सुद्ध किय जो वहाँ की एक मौनेश्टी बोलते हैं जिसको वो बड़ी फेमस है मैं फिर कभी उसके बारे में आपको बताऊंगा यहाँ जो कसना मतलब है वो मन को कसना है और कसेन जो बोलते हैं यानि मन के द्वारा कसा हुआ कसन या कशन बोलते हैं इसका मतलब है चित को और मन को मन क कंट्रॉल में करने के यानि कसने के साधन और कसी रेन का मतलब होता है कि कठनाई के द्वारा यानि जितनी भी कठनाई है उसके द्वारा इसको कसना तो यहां कस के दो मतलब आते हैं खेत को कसना यानि खेत को जोतना और मन को कसना यानि मन को जोतना दोनों का रियल्ट अच्छा आता है और मीर जो सब्द है मीर सब्द अरब से आया हुआ सब्द है क्योंकि मीर माने होता है मुखे, नेता, नायक किसी वर का मुखिया इसको मीर बोलते हैं ये पाली का सब्द नहीं है और वहाँ जो आचारे होते हैं जो इसलाम की आचारे होते हैं उनको भी मीर बोला जाता है चुकि महां से जो बोधी की और बुद्ध की जो एजूकेशन थी वो इरान तक गए थी और फिर महां जो इसलाम आया इसलाम बापस यहां तक आया तो वो तब तक यहां से बोधी की और बुद्ध की एजुकेशन जा चुकी थी लोग भूल चुके थे तो उनके पास कोई ऐसी टेक्निक नहीं थी कि वो अपने अमन को कैसे सुदगे हैं तो उन्होंने इसलाम को एडॉट कर लिया तो कस और मीर दौनों सब्द बड़े कमाल के हैं एक पाली का है और एक अर्बी का सब्द है और कस्मीर के जो पीछे के एरिया है वहां तक जो इसलाम था वो नहीं पहुँचा इसलिए जब आप पीछे की तरब लेह में जाएंगे तो लेह में सारे के सारे आज भी वही बोधी परंपरा के लोग हैं की वहां मौसम जादा हार्ड रहता था वहां इसलाम नहीं पहुच पाया वहां और भी लोग नहीं पहुच पाये इसलिए वो शुद रूप में अपने बोधी रूप में वहां बना हुआ है तो कस्मीर का ये बहुत सुन्दर सा दो सब्दों से मिलके बना हुआ एक शब्द है और जब कभी आप कस्मीर जाएं तो वहां जो कुंडल बन के अंदर जो उपर की तरफ एक बिहार बना हुआ है उस बिहार को जरूर देखें उस बिहार में आज भी कमल की खुदाई हो रही है जो पत्थरों या मंजलें या दिवारें या इमारते तोड़ के विचार को तोड़ा जाज जा सकता है जबकि सारे विचार सुद्ध मन को होने के हैं अगर आप एक सुद्ध लोग हैं अगर कोई विचार आपका सुद्ध है कोई टेखनिक आपकी सुद्ध है तो आप कभी भी किसी का कोई टेंपल ना तोड़ेंगे ना बनाएंगे यह सब प्राक्रति के अपने आप चलता है धन्यवाद कि एlor सस्य कुष्यार प्राक्रति रफ upp प्री में ई tú अपताबस एक जआ को एक हमें